हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे kala chana masala. बिना लहसुन बिना प्याज का ये मसाला हम बनाएंगे। अष्टमी नवमी में बहुत जगह पर kala chana masala, पूरी और हलवा का प्रसाद माता जी को दिखाया जाता है, तो वही काले चने हम बनाएंगे। बहुत ही सिंपल रेसिपी है और एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाले, डालेंगे जिससे हमारी ग्रेवी गाढ़ी बनेगी। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। सबसे पहले तो हमें एक कटोरी जितना काला चना लेना है और उसको तीन से चार बार अच्छी तरह से पानी से वॉश करना है। अब ना चने इसको पकाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसीलिए हमें इसको ना करीब करीब आठ से दस घंटे के लिए भिगोना है। ठीक है, यहाँ पे मैंने पूरे दस से बारह घंटे रखा था और ये देखिए आप चने एकदम फूल गए हैं और अच्छे से भीग गए हैं। तो अब हम इसमें से पानी निकाल देंगे और फिर उसको डालेंगे कुकर में। साथ में ही डालना है कुछ खड़े मसाले जैसे कि तेज पत्ता, दालचीनी, लौंग, दो हरी इलायची और काली मिर्च चार पाँच, थोड़ा सा पाव चम्मच ही डालना है, थोड़ा ही डालना है हाँ, नमक और फिर डालेंगे पानी। चने पूरे भीग जाए और ऊपर थोड़ा दो इंच पानी रहे, इतना ही पानी हमें डालना है। अब हम कुकर की चार सीटी लगाएंगे मीडियम फ्लेम पे। चार से पाँच सीटी में ये अच्छे से पक जाते हैं। ये देखिए, अगर इसमें पानी रह गया होगा तो वो फेंकना नहीं है, हम मसाला में यूज़ करेंगे, वैसे ही रखना है। बट अगर आप चाहें तो ये जो खड़े मसाले हैं वो इसमें से सारे निकाल सकते हैं। चलिए अब हम ना लेते हैं एक छोटा सा बाउल, उसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले, पाव चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, गरम मसाला, दो चम्मच कसूरी मेथी और सारे मसाले को मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे पानी और इसका ना एक पेस्ट जैसे बनाएंगे। हम ऐसा इसलिए कर ले क्योंकि जब हम इसको तेल में छोड़ेंगे ना तो मसाले जलेंगे नहीं। सूखे मसाले तेल में डालते तो क्या जल जाते हैं ना, इसीलिए। अब हम मिक्सी में डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, एक हरी मिर्च और डालेंगे दो मीडियम साइज के टमाटर। अब हम डालेंगे सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है दो चम्मच बेसन। बेसन से ना जो हमारी ग्रेवी बनेगी वो गाढ़ी बनेगी। इससे ना बहुत अच्छी थिकनेस ग्रेवी को आएगी। तो दो चम्मच बेसन डाल के ही हमें टमाटर को पीसना है। चलिए अब हम कढ़ाई में डालेंगे तेल, उसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा डालेंगे पाव चम्मच हींग और फिर डालेंगे हमने जो सूखे मसाले बनाए थे ना, ग्रेवी पेस्ट बनाया था, वो डालना है। अब हम इसको ना लो मीडियम फ्लेम प्लेन लो मीडियम फ्लेम पे इसको थोड़ा सा भूनेंगे। जब तक कि ये हमारे मसाले तेल नहीं छोड़ते ना, तब तक भूनेंगे। ज़्यादा नहीं, दो से तीन मिनट लगता है। अगर आपको लगता है कि हमारा मसाला जल रहा है तो थोड़ा सा पानी डालें तो ये पक जाएंगे। दो से तीन मिनट में ये तेल छोड़ने लगेगा और जैसे ये तेल छोड़ने लगेगा ना, तो उस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे टमाटर का प्यूरी जो हमने बना के रखा था, वो इसमें डाल देना है। अब हम थोड़ा सा डालेंगे नमक, क्योंकि नमक से ना टमाटर थोड़ा सा जल्दी पकता है। फिर टमाटर और ग्रेवी को अच्छी तरह से मिक्स करना है और अब हमें टमाटर को करीब करीब 10 से 12 मिनट तक पकाना है। जैसे जैसे हम टमाटर को पकाएंगे ना, टमाटर तो पकेगा, लेकिन हमारी जो ये ग्रेवी है वो गाढ़ी बनेगी और सारा मसाला अच्छी तरह से पक जाएगा टमाटर के साथ। 10 से 12 मिनट पकाने के बाद ये थोड़ा तेल भी छोड़ने लगेगा। ये देखिए इस तरह से गाढ़ी बनी है हमारी ग्रेवी और इस स्टेज पे हम डालेंगे काले चने और उसमें जो पानी है वो भी साथ में ही डालना है, फेंकना नहीं है। अगर पानी थोड़ा कम पड़ा तो ऊपर से थोड़ा सा डालेंगे आ, पानी आधा कटोरी जितना और इसको मिक्स करना है। अब हम इसको ना लो फ्लेम पे 10 मिनट तक उबालेंगे। 10 मिनट के बाद ये देखिए हमारा ये मसाला बिल्कुल रेडी है। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए और जो हमने सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाला है वो आप भी डालिए और देखिए कि आपका मसाला कैसे बनेगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye, thank you.